सिद्धं शुद्धं पड़मिय जिणिन्दवर्णेमि चन्दमकलङ्कं गुणरयणभूषणुदयं जीवस्स परुवणं वोच्छम। Gommtsaar Jeev Kand ग्रंथराज के स्वाध्याय में योग मार्गणा का वर्णन प्रारंभ हुआ है, जिसमें योग की परिभाषा बताई गई और मनोयोग और वचन योग के बारे में बताने के लिए गाथा नंबर दो सौ सत्रह पढ़ी गई थी, जिसमें सत्य, असत्य, उभय और अनुभय ऐसे चार प्रकार के मनोयोग और चार ही प्रकार के वचन योग बताए गए थे। गाथा नंबर दो सौ सत्रह में जो दूसरा दूसरी लाइन का जो पद है, जिसमें लिखा है तन्नाणम होदि जदा, इसमें कहीं कहीं नाणम की जगह नामम भी लिखा हुआ है। हुँ? यानी कि इसके अर्थ दो निकलते हैं कि सत्य असत्य आदि जो पदार्थ हैं, उन पदार्थों में मन का जो जानना है और वचनों का जो कहने की प्रवृत्ति है, उसका नाम ही योग है और उसका ज्ञान होना भी योग है। यानी योग जो चार प्रकार के हैं वो पदार्थों पर निर्भर हैं। जो पदार्थ सत्य रूप हो, असत्य रूप हो, या सत्य असत्य दोनों रूप हो, या जो सत्य रूप भी ना हो और असत्य रूप भी ना हो, ऐसे अनुभय पदार्थ कहलाते हैं। तो उन्हीं पदार्थों के बारे में पहले भी बताया तो गया था, और भी गाथाओं के माध्यम से उसका स्वरूप समझते हुए आगे पढ़ते हैं। गाथा नंबर दो सौ अठारह है जिसको पढ़ना है। सभाव मड़ो सच्चो जो जोगो तेण सच मण जोगो, तब विवरियो मोसो जाणो भयम सच्च मोसोती।
सर्वप्रथम यहाँ मन के बारे में बताया जा रहा है। सत्य मन किसे कहते हैं? सब भाव मणो, सतभाव से युक्त जो मन है वह सच्चो मन सत्य है। जो जोगो तीर्ण सच, उससे जो योग होता है वही सत्य मनोयोग कहलाता है। तब विवरियो, सत पदार्थ से विपरीत जो असत पदार्थ होगा उसका जानना या उस रूप में मन का होना मोसो माने वह झूठ कहलाता है, असत्य कहलाता है। जान उभयम, ऐसा तुम जानो, और उभय रूप जो होता है वो सत्य और मोष यानी सत्य और मृषा दोनों रूप होता है। मन कितने प्रकार से काम करता है और किस तरह काम करता है वो यहाँ बताया जा रहा है। चार प्रकार के योग मन में, मन के माध्यम से होते हैं। तो वो चार प्रकार के पदार्थ के ज्ञान के साथ उनका इस तरह से योग बनता है। तो जो योग है वो तो आत्मा के प्रदेशों का परिस्पंदन है, जिसे हम भाव रूप योग कहते हैं। और जो योग उस भाव योग के लिए भी कारण बनता है वह द्रव्य योग, वह पदार्थों पर आलंबन होकर के और उसके आलंबन के बाद जो वो वह वर्गणाओं का आलंबन लेता है, उस वर्गणाओं के आलंबन से वह योग बनता है। तो आचार्य यहाँ कहते हैं कि सत्य मन पहले होना चाहिए और उससे संबंधित जो योग होगा उसका नाम कहलाएगा सत्य मनोयोग। तो सत्य मन क्या है? सब भाव मणो, सतभाव रूप जो मन है वह सत्य है। तो सतभाव क्या कहलाता है? सत पदार्थों को जानना। सत मन समीचीन, जो पदार्थ वास्तव में हैं उनको जानना, उन समीचीन पदार्थों को जानने का नाम ही सत्य मन कहलाता है। अब वो पदार्थ समीचीन है ये किस पर निर्भर करेगा? तो यह एक तरह से सम्यक ज्ञान का जो विषयभूत अर्थ होगा, पदार्थ होगा, उसी को सत पदार्थ कहा जाता है। किसका विषयभूत पदार्थ? सम्यक ज्ञान का। यानी कि जो पदार्थ सम्यक ज्ञान के द्वारा विषय कर रहा, सम्यक ज्ञान के माध्यम से जानने में आ रहा है, वो पदार्थ कहलाएगा सत पदार्थ। और उसको जानने वाला जो मन होगा वो सत्य मन, और उससे जो आत्मा के अंदर परिस्पंदन होगा वो कहलाएगा सत्य मनोयोग।
ऐसा समझना चाहिए। तो सत्य पदार्थ मतलब सम्यक ज्ञान का विषयभूत पदार्थ। अब वो सम्यक ज्ञान का विषयभूत पदार्थ की पहचान क्या है? तो एक बहुत अच्छी चीज समझने योग्य है कि सम्यक ज्ञान का मतलब यहाँ पर यह है कि जिस पदार्थ की जो क्रिया है उसको उसी क्रिया के साथ जानना, जिस पदार्थ की जो प्रयोजनीयता है उसको उसी प्रयोजन के साथ जानना, ये सम्यक ज्ञान की अर्थ क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? अर्थ क्रिया, है ना। न्याय में एक शब्द आता है अर्थ क्रिया, बहुत अच्छा शब्द है, इसको आप समझने की कोशिश करें। अर्थ क्रिया का मतलब होता है जिस पदार्थ की जो प्रयोजनीयता है उस प्रयोजनीयता के साथ में उसको ग्रहण करना, उसी रूप में उसको जानना, तो वो कहलाएगा कि आपने उसकी अर्थ क्रिया को समझा, यानी आपने समीचीन रूप से उस पदार्थ को जाना, है ना। अब जैसे कोई भी पदार्थ होता है उसकी अर्थ क्रिया होती है। मान लो कोई बर्तन है, घड़ा है, पुराने ज़माने में घड़ा चलता था, अब आज जो है आपके पास में लोहे के बर्तन हैं, कोई भी स्टील के हैं या कोई भी कांसे आदि के बर्तन हैं, तो जैसे गिलास है, जग है, तो अब इसका प्रयोजन क्या है जग का? पानी भरना, तो ये उसकी अर्थ क्रिया हो गई। माने कोई भी पदार्थ की अगर प्रयोजनीयता अपने को पता है तो वो उसकी अर्थ क्रिया कहलाती है, है ना। तो ये उसकी अर्थ क्रिया हो गई। अब कोई पूछे कि पानी की भी क्या अर्थ क्रिया है, तो पानी का काम क्या है? स्नान करना, प्यास बुझाना, शीतलता पैदा करना, सफाई करना, ये सब क्या है? ये किसका काम? ये जल की अर्थ क्रिया। तो इसको समझ लो, ये अर्थ क्रिया कहलाती है। अगर जिस पदार्थ की जो अर्थ क्रिया होगी उसको आप उसी रूप में जानते हैं तो वह अर्थ क्रिया के साथ में ग्रहण किया हुआ पदार्थ आपके लिए सम्यक ज्ञान का विषय बनेगा, तो वह सत पदार्थ को आप जान रहे हैं ऐसा कहा जाएगा, है ना। अब देखो, पिछले गाथा में आपके लिए एक उदाहरण दिया था इसी जल से संबंधित कि जैसे ही आपने जल को दूर देखा तो कभी-कभी सड़क के ऊपर आपको जल दिखाई देता है, जल जैसा।
लेकिन वो जल नहीं होता है ना, उसको भी मरीचिका कहा जाता है। हम्म मृग मरीचिका तो प्रसिद्ध है ही है कि मृग जो है, जो बालू के रेत के जो मरुस्थल होते हैं उनमें भ्रमण करता है और उसमें भी वो रेत उसको वैसे ही चमकती हुई दिखाई देती है जैसे जल दूर हमें सड़कों पर चमकता दिखाई देता है। तो उसके लिए वह जल दिखाई दे रहा है, लेकिन वो वस्तुतः जल भी नहीं और उस जल में कोई अर्थ क्रिया भी नहीं। अब यहाँ समझने की चीज़ है, क्या समझे? जल मतलब दूर हमें कहीं सड़क पर जल दिखाई देना और उसे ये मानना कि ये जल है, ये हमारा सत्य मन है कि असत्य मन है, समझ रहे हैं? अब इसका संबंध इसी से है कि आप उसकी अर्थ क्रिया के साथ में उसको जान रहे हैं या ग्रहण कर रहे हैं, या आप भ्रम से उसको जान रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं। अब आप ये भी कह सकते हो हमें ये तो पता है कि जल की अर्थ क्रिया स्नान करना है, प्यास बुझाना है, लेकिन जो हमें जल दिखाई दे रहा है, हम उस जिसको जल मान रहे हैं, जिसको जल कह रहे हैं, उस जल में तो वो अर्थ क्रिया हो नहीं सकती। तो वह जो जल आपको दूर मृग मरीचिका के रूप में दिखाई दे रहा है, वह जल नहीं होने के कारण से आपके लिए वो असत्य मन के रूप में जल जानने में आ रहा है, क्योंकि उस जल में ये अर्थ क्रिया संभव नहीं है जो जल आपको दिखाई दे रहा है। क्या समझ आया? लोगों को अभी थोड़ा सा कंफ्यूजन है इस विषय में, है? मतलब कि हमें जल के विषय में तो स्पष्टीकरण है कि जल की अर्थ क्रिया ये है, घड़े की अर्थ क्रिया क्या है, जल धारण करना। लेकिन हम अगर उस घड़े को कहीं दूर कुछ रखा हुआ है, या हम घड़े मान लीजिए वस्त्र है और इन वस्त्र को हम घड़ा कहें, हम कहें कि नहीं इसको भी हम ऐसा बना देंगे और पकड़ लेंगे, इसमें भी जल धारण कर लेंगे, तो हम इसको घड़ा तो नहीं कह सकते, क्योंकि घड़े की जो अर्थ क्रिया है वो अलग है और इसकी जो अर्थ क्रिया है वो अलग है। ये गीला हो जाएगा, इसमें से पानी टपकेगा, घड़े में तो ऐसा नहीं होगा। तो जिसकी जो अर्थ क्रिया है उसकी अर्थ क्रिया के साथ में जब हम उस पदार्थ को जानेंगे तभी वो सत्य मन कहलाएगा और उससे जो आत्मा में योग होगा उसका नाम सत्य मनोयोग कहलाएगा। ये अच्छे से समझने की चीज़ है।
है ना। तो जब जल में अर्थ क्रिया के साथ हमने किसी चीज को ग्रहण कर लिया तो वो जल की अर्थ क्रिया के कारण से वो सम्यक ज्ञान का हमारा विषय कहलाया। इसी तरीके से किसी भी उदाहरण में अगर हम उसको उसकी अर्थ क्रिया के साथ जान रहे हैं, अर्थ क्रिया के साथ हम उसको ग्रहण कर रहे हैं, तो वह सम्यक ज्ञान का विषय कहलाएगा, है ना। किसका विषय कहलाएगा? सम्यक ज्ञान का। तो वही यहाँ पर सत पदार्थ से मतलब है, सतभाव से मतलब है। सम्यक ज्ञान का विषयभूत पदार्थ अगर हमारे मन का विषय बनता है तो वह समीचीन अर्थ को जानने के कारण से वो हमारे लिए सत्य मनोयोग में आएगा, है ना। और उसके विपरीत जो है वो असत्य मनोयोग है। यानी कि घट को घट कहना तो सत्य मनोयोग है, घट को घट जानना। और जो पट, पट माने वस्त्र, वस्त्र को घट कहना ये असत्य मनोयोग है। समझ रहे हैं? तो इसी तरीके से हम किसी भी विषय में इसको फिट कर सकते हैं। शरीर के विषय में, आत्मा के विषय में, संसार के विषय में, ईश्वर के विषय में, है ना। जो जिसकी अर्थ क्रिया है उसको उस रूप में जानोगे तो तो वो सत्य है। अब देखो, संसार बनाना या संसार का बनना, ये ईश्वर की अर्थ क्रिया है क्या? नहीं समझे। संसार क्या ईश्वर बनाता है? क्या ईश्वर के द्वारा संसार बनाना संभव है? क्या ईश्वर की प्रयोजनीयता केवल संसार बनाना है? तो ईश्वर की प्रयोजनीयता संसार बनाना नहीं है, ये ईश्वर की अर्थक्रिया नहीं है। इसलिए इस तरह से ईश्वर को मानना ये असत्य मनोयोग है, मृषा मनोयोग है, ये झूठ है। ईश्वर का काम संसार को बनाना या बिगाड़ना, विनाश करना, नष्ट करना, ये काम नहीं है। ये हिंसा या अहिंसा में प्रवृत्ति करना ये ईश्वर का काम नहीं है। अगर कहीं बना रहा है तो कुछ मिटा भी रहा है, जब तक एक चीज़ मिटेगी नहीं तब तक बनेगी कैसे? तो ईश्वर को भी हिंसा तो करनी पड़ेगी। अब दुनिया में हम सिखाएं भैया हिंसा से बचो, हिंसा से बचो, वह ईश्वर को कौन सिखाए हिंसा से बचो? नहीं समझे। जब तक तुम्हें यहाँ से मारेगा नहीं तब तक तुम्हारा दूसरी जगह पे जन्म कहाँ होगा? तो अगर ईश्वर ही तुम्हें मार रहा है और ईश्वर ने ही तुम्हारा दूसरी जगह पे जन्म कराया, तो ईश्वर ने ही तो तुम्हारी हिंसा कर दी।
है? तो ईश्वर को भी जब सिखाना पड़े कि हिंसा करना पाप है, तो इसका मतलब है ऐसा कोई भी ईश्वर नहीं होता, ना ईश्वर की ये क्रियाएं हैं। इसको बोलते हैं अर्थ क्रिया। समझ आ रहा है? तो अर्थ क्रिया ईश्वर में सृष्टि बनाने या मिटाने के रूप में घटित नहीं होती है, इसलिए ईश्वर को उस रूप में मानना यह असत्य मनोयोग है जो ईश्वर को सृष्टिकर्ता के रूप में मानते हैं। उनके मन का इस तरह का विचार, ईश्वर को इस रूप में जानना असत्य है। ऐसा आप किसी भी जगह पे लगा सकते हो। बस अर्थ क्रिया को ध्यान में रखते हुए आप सत्य मनोयोग और असत्य मनोयोग के विषय को समझें। समझ आ रहा है ना? जैसे चश्मा लगाए हो आप, है ना, तो चश्मा की अर्थ क्रिया क्या है? क्लियर देखना। समझ आ रहा है? अब अगर वो चश्मा की अर्थ क्रिया पूरी हो रही है तो तो वो हमारे लिए चश्मा सत्य है, है ना। अब अगर हमें मान लो चश्मा तो लगाए हैं, लेकिन हमें उससे क्लियर दिखने के बजाय और धुंधला दिखने लगे, तो वो चश्मा हमारे लिए क्या हो गया? हमारे लिए वो चश्मे की अर्थ क्रिया जो थी वो पूर्ण नहीं हो रही है। समझ आ रहा है? उस अर्थ क्रिया की पूर्णता या प्रयोजनीयता सिद्ध नहीं होने पर हम उसको चश्मा के रूप में कहेंगे तो वह हमारे लिए जैसा सत्य या असत रूप में मन होगा उसी तरीके का हमारा मन योग बन जाएगा। माने हर चीज की अपनी अपनी अर्थ क्रिया है। अब अगर आप यूं कहो कि जैसे चश्मा हमारे लिए सुंदरता का काम करता है, तो चश्मा की अर्थ क्रिया सुंदर बनने के लिए है कि चश्मा की अर्थ क्रिया देखने के लिए? समझ आ रहा है? तो अर्थ क्रिया हमें पता होना चाहिए। अर्थ क्रिया के साथ में अगर आप किसी पदार्थ को जानोगे तो वह सत्य मनोयोग कहलाएगा, है ना। तो सत्य मन को भी समझने के लिए आपको अर्थ क्रिया के साथ में पदार्थों को जानना पड़ेगा, तो वो यहां बताया जा रहा है। इसी तरीके का असत्य हो गया जो विपरीत हो गया। अब उभय और अनुभय उसको भी समझने के लिए आगे की गाथा पढ़ते हैं। गाथा नंबर दो सौ उन्नीस। नय सच्च मोस जुत्तो जो दुमणो सो असच्च मोस मणो, जो जोगो तीर्ण हवे असच्च मोसो दुमण जोगो।
हम्म उभय तो ऊपर वाली गाथा में बता ही चुके थे, जो सत्य रूप भी है और मृषा रूप माने असत्य रूप भी है, उसको उभय मनोयोग कहते हैं, है ना। तो जो कथनचित उसमें कुछ सत्यपना भी हो और कथनचित असत्यपना भी हो, इसके लिए भी उदाहरण दिया था आपको पिछली बार कि जैसे कमंडलू को देख करके किसी ने कहा कि ये घड़ा है, है ना, तो उसमें कुछ सत्य है और कुछ असत्य है। सत्य क्या है कि जैसे कमंडलू का काम जल धारण करना है, वैसे घड़े का काम भी जल धारण करना है, तो कहीं ना कहीं अर्थ क्रिया की समानता के कारण से हम उसे सत्य कहेंगे, है ना। लेकिन असत्य क्यों है? क्योंकि जैसा कमंडलू है वैसा घड़ा नहीं होता, और जैसा घड़ा है वैसा कमंडलू नहीं होता, है ना। तो जिसमें इस तरह का व्यवहार किया जाए उसे कहेंगे हम उभय मनोयोग। उस समय पर हमारा मन कैसा होगा? ना तो प्योर सत्य रूप है और ना ही प्योर असत्य रूप है। इस तरह के व्यवहार करने में हमारा मन उभय रूप है, है ना। तो उस मन के साथ जो योग होगा उसे कहा जाएगा उभय मनोयोग, माने वो सत्य रूप भी है और असत्य रूप भी। अब यहाँ जो चौथी चीज है वो इस गाथा में बताई जा रही है, गाथा नंबर दो सौ उन्नीस। नय सच्च मोस जुत्तो, जो ना तो सत्य रूप हो और मोस माने मृषा से युक्त हो, जोदु मड़ो, इस प्रकार का जो मन है सो माने वह असच्च मोस मड़ो, वह असत्य मृषा मन कहलाता है, है ना। माने वह सत्य भी नहीं और मृषा भी नहीं, अ जो है उसमें दोनों तरफ लगाना है, सत्य और मृषा से रहित दो, वह मनो मनो कहलाता है मन। जो जोगो वह जो योग है तेण हवे, उससे जो योग होता है वह असच्च मोसोद मन जोगो, उस मन योग का नाम असत्य मोष कहलाता है। इसी को हम अनुभय मनोयोग कहते हैं। क्या कहेंगे इसको? अनुभय। मतलब एक उभय रूप हो गया, उभय माने दोनों रूप हो गया, और अनुभय का मतलब जो दोनों रूप नहीं है, सत्य भी नहीं और असत्य भी नहीं, तो ये क्या कहलाया? अनुभय। और जो कथनचित सत्य भी है और कथनचित असत्य भी है उसको कहेंगे उभय। और जो न सत्य रूप है और न असत्य रूप है, कुछ भी जिसमें प्रतिभाषित नहीं हो रहा है, इसलिए वो क्या कहलाएगा?
अनुभय। अनुभय के साथ सत्य नहीं, वो अनुभय माने अनुभय ही है, है ना, अनुभय मनोयोग। तो इसको अनुभय क्यों कहा? क्योंकि इसमें सत्य भी नहीं आ रहा। सत्य इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि ये वो पदार्थ होंगे जिनमें हमें उसका केवल एक सामान्य अंश प्रतिभाषित होता है, सामान्य केवल उस पदार्थ का ज्ञान होता है। तो जब हमें केवल वस्तु का सामान्य पदार्थ का ज्ञान होगा तो उसकी जो अर्थ क्रिया होगी वो तो हमारे ग्रहण करने में आई नहीं, क्योंकि जब तक हम पदार्थ को विशेष रूप से नहीं जानेंगे तब तक हम उस पदार्थ की अर्थ क्रिया को भी नहीं जानेंगे। तो अर्थ क्रिया नहीं जानने के कारण से वो हमारे लिए सत्य नहीं है, है ना। और असत्य भी नहीं है क्योंकि हमने कुछ तो जाना, यूं भी नहीं कह सकते कि हमने कुछ नहीं जाना, कुछ तो देखा। कभी कभी ऐसा होता है ना, कुछ सामने से निकल गया, कुछ पैर में लग गया, कुछ एहसास सा हुआ, कुछ था, पकड़ में कुछ नहीं आया, क्या था नहीं समझ आया। कहीं दूर बैठ कर के भी जब कुछ देखते हो, छत पे खड़े होकर के, तो कुछ ऐसा लगता है ना वहाँ कुछ है, हुँ? सफ़ेद सफ़ेद कुछ दिखाई दे रहा है। अब इतना तो समझ में आ रहा है कुछ सफ़ेद सा दिखाई दे रहा है। अब ये नहीं पता पड़ रहा वास्तव में किसी की कमीज टंगी हुई है या कोई आदमी खड़ा हुआ है या कोई पक्षी है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो ना वो सत्य है ना वो, क्योंकि आपके लिए अर्थ क्रिया ग्रहण करने में आ रही है, नहीं आ रही है, इसलिए वो सत्य नहीं है। और असत्य इसलिए नहीं है क्योंकि कुछ तो है जो आप विशेष को ग्रहण नहीं कर पा रहे हो, केवल सामान्य को जान पा रहे हो, इसलिए वो असत्य में आएगा
रस्सी को देख के सांप रस्सी को देख के सांप नहीं जाना।
है। ये तो अनुभव नहीं हुआ। रस्सी को देख करके सांप समझ लेना ये अनुभव नहीं हुआ, ये तो मृषा हुआ, है ना, असत्य मनोयोग हुआ। क्या हुआ? हाँ, ये अनुभव नहीं हुआ। चारों चीजें अलग अलग हैं, इसका मन से अच्छी तरह से विचार करना है ना। रस्सी में सर्प को देख लेना, समझ लेना, जैसे कहीं रस्सी पड़ी थी, रात्रि का समय था, हल्का सा कहीं कोई छोटी सी लाइट जल रही थी, दिखाई दिया कि कोई मोटा सा, है ना, बीच रास्ते में रस्सा सा पड़ा है, और आपने देख कर अरे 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 सांप है सांप है सांप है, है ना, तो एकदम से आप डर गए और आपने हल्ला मचा दिया। तो वो जो आपका मनोयोग हुआ, चूंकि उसमें सर्प की कोई अर्थ क्रिया नहीं है, पहले सर्प की अर्थ क्रिया तो देख लेते, सर्प की अर्थ क्रिया क्या होती है, <laughs> सर्प की अर्थ क्रिया क्या है? चलेगा, यूं चलेगा लहरा के, है ना, कहीं फन उठाएगा, कुछ स्पंदन हो रहा होगा, अगर सांस ले रहा होगा तो कुछ तो फुंकारेगा, चले घूमेगा, फिर कुछ तो अर्थ क्रिया करेगा, तब तो कहते हैं उसको सांप है सांप है सांप है। केवल बस उसका है, अपने भ्रम से उस काले रस्से को देख करके आपने उसे सांप समझ लिया, तो ये क्या कहलाया? ये असत्य मनो, ये अनुभव नहीं है, ये समझा है ना। तो अनुभव मतलब जो हमें कुछ प्रतिभासित होता है लेकिन यह क्या है ऐसा विशेष निर्णय नहीं होने के कारण से हम उसकी अर्थ क्रिया भी नहीं समझ पा रहे हैं और ये पदार्थ कुछ नहीं है ऐसा भी नहीं कह पा रहे हैं, इसलिए वह अनुभव मन का विषय बनता है, है ना। उसे कहते हैं अनुभव मन के माध्यम से जानना, और उससे जो आत्मा में योग होगा वो कहलाएगा अनुभव मनोयोग। ठीक है ना। अब देखो बहुत अच्छा एक विषय आ रहा है आप लोगों के लिए, अच्छा विषय आज ही बताया जाए, चलो थोड़ा सा बताते हैं। क्या कहते हैं आगे, एक दो सौ बीस नंबर की गाथा पहले और पढ़ते हैं। दस वीह सच्चे वयणे जो जोगो सोदु सच्च वची जोगो तब विवरियो मोसो जाणो वयम सच्च मोसोती। हाँ, गाथा में कहा जा रहा है दस वीय सच्चे वर्णम, दस प्रकार के सत्य वचन होते हैं। सत्य वचन कितने होते हैं? दस प्रकार के। अब यहाँ पर मनोयोग की जगह पर किसका वर्णन शुरू हो गया? वचन योग का, है ना। वचन जो हम वचन बोलते हैं वो कितने प्रकार के सत्य होते हैं? दस प्रकार के सत्य वचन होते हैं, वो आगे बताया जाना है। उससे जो जोग होगा वो कहलाएगा सत्य वच, वचन योग। सत्य सत्य वची योग का मतलब सत्य वचन योग होगा। तब विवरियो जो दस प्रकार के सत्यों में नहीं आता वह कहलाएगा मोसो, माने मृषा वचन योग, असत्य। जान उभयम सच्च मोसोत्तु, और जो दोनों प्रकार का हो उसे उभय वचन योग जानना। ठीक है ना। जैसे मनोयोग के बारे में बताया था वैसे ही वचन योग के बारे में सेम परिभाषा है, बस यहाँ पर इतना सा अंतर है कि मनोयोग के लिए सत पदार्थ रूप मन के लिए कहा गया था और वचन योग में सत्य के लिए दस प्रकार के वचनों में जो योग होगा उसका नाम सत्य वचन योग कहा जा रहा है। तो वो दस प्रकार के जो वचन हैं वो आगे बताया जाना है। हा? एक गाथा और पढ़ते हैं। जो नेव सच मोसो सोजाण असच्च मोस वची जोगो अमणाणं जा भाषा सन्नीणमंत सन्नीणामंतणी आदि। क्या कहते हैं? जो माने जो, नेव माने नहीं है, सच्च मोसो जो सत्य भी नहीं है और मृषा भी नहीं है, वह जान माने जानो। क्या जानो? असच्च मोस वचि जोगो, उसे असत्य मृषा वचन योग जानो, यानी अनुभय वचन योग जानो। अमणाणम जा भाषा। अब यहाँ ये बताते हैं कि अनुभय वचन योग क्या कहलाता है। क्या समझ में आया? सत्य वचन तो जो सत्य दस प्रकार के वचन बताए जाएंगे, वो जो वचन होंगे वो आगे बताए जाएंगे। उसमें जो वचन लग गया वो तो कहलाया सत्य वचन, उसके विपरीत हो गया वो हो गया असत्य वचन, जो दोनों के साथ हो गया वो हो गया उभय। अनुभय क्या हुआ? तो ये बहुत अच्छी चीज़ है समझने के लिए। अमणाणम जा भाषा, जो अमनस्क जीव हैं, मन से रहित जो जीव हैं, उनकी जो भाषा होती है वह असत्य मनोयोग कहलाती है। सन्नीणाम, और जो संगी जीव हैं उनकी आमंत्रणी आदि, आमंत्रण आदि ये जो भाषा है यह भी अनुभय वचन कहलाते हैं। हुँ? क्या मतलब हुआ? अमनानम का मतलब ये हो गया जैसे दो इंद्रिय से लेकर के या एक इंद्रिय से भी, जो भी समझ लो, एक इंद्रिय में तो वचन होता ही नहीं, तो दो इंद्रिय से ही लेकर के असंगी पंचेंद्रिय तक के जीवों में भी वचन योग होता है। माने वो भी वचन पर्याप्ति पूर्ण कर लेते हैं, वो भी वचन वर्गणाओं को आलम्बन लेते हैं, वो भी वचन में प्रवृत्ति करते हैं। अब उनके वचन आपको समझ आए या ना आए ये अलग बात है, नहीं आते हैं, इसीलिए उनका नाम क्या है? अनुभय वचन योग। यानी जो अमनस्क जीव हैं, मन से रहित जो जीव हैं, उनका जो वचन होगा उसको कहा जाएगा अनुभय वचन। किनका? जो मन से रहित जीव है, है ना। जैसे मच्छर है, वो भी कुछ बोलता है क्या? सुन रहे हो? आवाज आती है तो कोई बोलेगा तभी तो आवाज आएगी, और आवाज ही कान का विषय बनती है। अगर वो कान का विषय बन रही है तो इसका मतलब है वो कुछ बोल रहा है। तो जो मच्छर बोल रहा होता है उसकी भाषा कौन सी? तो उसकी भाषा एक तो जैसे अगर हम भाषा के तरीके से समझें तो भाषा दो प्रकार की होती है, एक अक्षरात्मक और एक अनक्षरात्मक। माने जिसमें अक्षरों का प्रयोग किया जाए, अब चाहे वो अक्षर प्राकृत के हों, चाहे संस्कृत के हों, चाहे हिंदी के हों, चाहे इंग्लिश के हों, चाहे फ्रांस के हों, है ना, चाहे स्पेन के हों, कोई भी अक्षर हों, अक्षरात्मक जो भाषा होगी वो कहलाएगी अक्षर अक्षरात्मक भाषा। और जिसमें अक्षरों का प्रयोग होता ही नहीं तो वो कहलाती है अनक्षरात्मक भाषा। तो ये जो जीव होते हैं, है ना, अब जैसे मच्छर है, मक्खी की भी कोई आवाज़ होती है कि नहीं होती? उसको नहीं सुनते हो कभी? उसकी भी आवाज़ होती है। मेढक की भी आवाज़ होती है, वो भी कभी कभी टर टर तो करता ही है। जो भी जीव हैं, छिपकली की भी आवाज़ होती है, हैं? अब पंचेंद्रिय है तो बोलती तो होगी, अपने बच्चों से बोलती होगी, तुम्हें क्या पता तुम कैसे बोलती हो, उसके बच्चे समझेंगे वो कैसे बोलती है, हैं? समझे ना। मछली है, मछली अपने बच्चों से बोलेगी, उसकी भाषा उसको समझ में आएगी, है ना। सर्प हैं, वो अपने बच्चों से बोलते हैं, उनकी भाषा उनको समझ में आएगी। हुँ? सब कोई अपने परिवार में अपने माता पिता से, अपने बच्चों से बोलते हैं, सबकी ये भाषा होती है। लेकिन इनमें हम जो उदाहरण दे रहे हैं उनमें बहुत सारे जीव संगी भी हैं। अब असंगी जीवों की पहचान तो पंचेंद्रियों में मुश्किल होती है, इसलिए चतुरिंद्रिय जीव जो मच्छर आदि हैं, मक्खी आदि हैं, इनको समझ करके समझना कि इनकी जो भाषा है वो सारी अनक्षरात्मक होने से वह अनुभय भाषा कहलाती है। क्या बोलेंगे उसको? अनुभय। अब वो अनुभय क्यों कहलाई? जैसे मान लो मच्छर ने कुछ किया, भौरे ने कुछ किया, है ना, आपको ये तो समझ में आया कि ये कुछ कर तो रहा है, लेकिन ये क्या चाह रहा है, क्या कर रहा है, अर्थक्रिया नहीं हो रही, कुछ समझ में स्पष्ट नहीं आ रही है, है ना, उसकी अर्थक्रिया पकड़ में नहीं आ रही है। तो उसकी जो भाषा है वो अर्थक्रिया के बिना, और आपके लिए भी वो अर्थक्रिया के बिना पकड़ में आ रही है। इसलिए उसमें हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये कुछ है नहीं है या ये सत्य नहीं है। कुछ बोल तो रहा है, सत्य तो इसलिए है कि वो कुछ समझ आ रहा है। तो सत्य होते हुए भी वो सत्य क्यों नहीं है? क्योंकि उसमें अर्थ क्रिया नहीं है, इसलिए वो सत्य नहीं है, क्योंकि उसमें अर्थ क्रिया नहीं है। तो जिसमें सत्य भी ना हो और हम कहें कि ये असत्य है, तो असत्य भी नहीं कह सकते, क्योंकि वो कुछ तो प्रतिभाषित हो रहा है, समझ आ रहा है? तो वह असत्य भी नहीं है। तो जो सत्य भी नहीं असत्य भी नहीं, उसी को कहा जाता है अनुभय वचन। तो ये जितने भी असंगी पंचेंद्रिय तक दो इंद्रिय से लेके जीव होते हैं, इन सब की भाषा कौन सी? अनुभय भाषा, है ना। संगियों में भी ये अनुभय भाषा होती है, पंचेंद्रियों में, संगी पंचेंद्रियों में। तो जो अनुभय भाषा संगी में होती है वो भी पकड़ में आती है। तो वहां पर समझाने के लिए आचार्य कहते हैं कि जैसे हम जो आमंत्रणी आदि भाषा का प्रयोग करते हैं, कौन सी भाषा? आमंत्रण का मतलब होता है ये बालक इधर आओ। तो ये जो हमने क्या बोला, उसको इधर आने को बोला, ये बालक यहां आओ। तो यहां आने का मतलब ये उस बालक के लिए स्पष्ट नहीं हो रहा है कि ये क्या कह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, क्या प्रयोजन के साथ में हमें बुला रहे हैं, यहां आओ। नहीं समझ आ रहा। एकदम से उसके दिमाग में क्या आएगा, बुला तो रहे हैं और किस कारण से अर्थ क्रिया उसके समझ में नहीं आ रही है, तो वह सत्य नहीं है। समझ आ रहा है? और कुछ हमसे नहीं कह रहे हो ऐसा भी नहीं है, हमारी तरफ इशारा भी किया जा रहा है यहाँ आओ, तो वो भी जो है उसकी समझ में नहीं आ रहा है, तो इसलिए वो असत्य भी नहीं है, क्योंकि वो सामान्य का उसमें अभाव नहीं है, सामान्य तो है ही है, कुछ तो बोला जा रहा है, कुछ तो कहा जा रहा है, इसलिए वो असत्य भी नहीं है। तो ये अनुभय है। ये क्या है? अनुभय वचन है। समझ आ रहा है? ऐसे आगे आपको उदाहरण देकर के बताया जाएगा कि अनुभय वचन भी कितने प्रकार के होते हैं। सुन रहे हैं? अब उससे पहले आपको ये जान लेना है कि सत्य वचन कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है ना? ये बात आपको बाद में बताई जाएगी, आज के लिए इतना ही पर्याप्त है। ठीक है ना? बोलो महावीर भगवान की। सिरजिण वाणी जग कल्याणी जग जन मदतम मोहरी जणमण हारी गढ़हर हारी जम्म जरा भव रोग हरी। तिथिय राणं दिव्यजुणं जो पड़ई सुणई मय्ये धारई राणम सौख मणंतम धरिय सासद मुख पदम पा सासद मुख पदम पा।